कि जैसे कि आपने बोला कि जो जैन धर्म है वो हिंसा के खिलाफ है, वो भी मतलब ये करते हाँ, तो इसके लिए कहीं ना कहीं आप भी तो उसमें जो है हिंसा किया उन्होंने, तो ये हो सकता था कि आप उसको बातचीत करके जो है उस चीज़ को, मैटर को जो है सॉल्व कर सकते थे, वहाँ पे हिंसा ना होते हुए।
तो मैडम को मैंने फ़ोन लगाया भालेराव सर के सामने, तो मैडम बोलते मैं फाइल लेके क्या करूँगी, फाइल वहीं पे है। लेकिन ये बोल रहे कि नहीं फाइल यहाँ पर है ही नहीं, तो फाइल हो गई गायब। तो मंदिर को उसने एक बड़ा इशू बना दिया है कि मंदिर मैंने कंप्लेंट किया है मंदिर तोड़ने के लिए,
लेकिन जो भी मंदिर के बारे में आएगा, मस्जिद के बारे में आएगा, गुरुद्वारा के आएगा, कब्रस्तान के लिए आएगा, शमशान भूमि के लिए आएगा, तब नीलेश चौधरी खड़ा रहेगा इस भिवंडी वासियों के लिए।
वो दो कंपाउंड वॉल तोड़ने का ऑर्डर है, मंदिर के बारे में कोई ऑर्डर नहीं है।
पहली बात तो ये कि चार छः महीने से वो वहाँ रहते नहीं है बिल्डिंग में, उसके बावजूद भी हर किसी से झगड़ा करना, हर किसी में टांग अड़ाना, न मेंटेनेंस देना, मीटिंग में झगड़े करने, वो सब काम वो करते हैं।
क्या सिर्फ टेम्पल का तो इशू हटा दे, हमारा तेरा झगड़ा खत्म।
अगर अभी तक आपने द वॉइस को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी सब्सक्राइब करें। ऊपर जो है हिंदुस्तान का कानून है और जो कोर्ट डिसाइड करेगा वही फाइनल ऑर्डर होगा। जिस तरह से इन्होंने बताया हमें निकेश भाई ने कि कहाँ कहाँ पे जो इलीगल सारी चीज़ें हैं, हम आपको ये सारी चीज़ें भी दिखाएंगे। और एक बात मैं आपको बोलूँ कि हम यहाँ पे कोशिश करेंगे नीलेश चौधरी से भी बात करने की कि आखिर इस मामले में उनका क्या कहना है। उन्होंने तो ऑलरेडी अपना जो, जो कहना था, उनकी जो राय थी वो उन्होंने वीडियो जारी करके उन्होंने बता दिया लोगों को, लेकिन एक बार फिर हम कोशिश करेंगे हमारी तरफ से मिलने की और उनसे कुछ सवाल करेंगे। तो दोस्तों यहाँ पे हम आए हैं नीलेश चौधरी के पास में, जो नीलेश चौधरी यहाँ के स्थानिक नगर सेवक है, और जो भी आपने जो देखा, जो हादसा हुआ, जो प्रकरण हुआ, जो, जो भी वारदात हुई, तो उसमें एक अहम रोल इनका भी था। तो सब इनकी बहुत ज़रूरी था कि इनकी भी राय, इनकी भी प्रतिक्रिया लेना है कि आखिर इनका क्या कहना है उस सारे मामले में, इनका क्या बोलना है। तो नीलेश चौधरी साहब, सबसे पहले तो आपका स्वागत है हमारे चैनल पे। तो थोड़ा सा आप बताइए कि ये जो पूरा प्रकरण है वो क्या है आपके नज़रिए से।
पहला बात तो मैं आपके माध्यम से पूरे भिवंडी की जनता को बताना चाहता हूँ, क्या एक विनेश कांतिलाल गुटका और शाह, उन्होंने एक, एक साल से बिल्डिंग के ऊपर कंप्लेंट कर रहे थे महावीर रेसिडेंसी में क्या हुआ, इन्होंने अनलीगल कंस्ट्रक्शन किया है।
जी।
अनलीगल कंस्ट्रक्शन क्या किया है, रिफ्यूजी फ्लैट मार्जिन का एक था और एक के फोर में दो दो फ्लैट के बारे में किया था। और सबसे बड़ा अहम मुद्दा है जैन टेम्पल का, जो जैन मंदिर है उसके ऊपर उन्होंने रिट फाइल की है, writ number seven eight seven one दो हज़ार इक्कीस, ये आपके माध्यम से मैं बताना चाहता हूँ। उसके बाद में महानगर पालिका ने हमको एक नोटिस दिया है त्रिशला कंस्ट्रक्शन को, उसमें उसने साफ लिखा है क्या अपने चार, चार चीज़ का उन्होंने किया है, क्या अपने रेफ्यूजी फ्लैट का अनलीगल बैलेंस किया है, उसके बाद में दीवार आपने गलत बनाई है, दो फ्लैट उसमें वो किया है और एक जैन मंदिर आपने गलत बनाया।
जी।
मैं आपको बताना चाहता हूँ, अभी हाल ही में गवर्नमेंट ने अपने को एफ एस I अपने बढ़ा के दिया, तो हमारा एफ एस I उसमें 2020 में, और उसमें मेरा एफ एस I दो हो गया।
हम्म। ये 2020 में ना? जी हाँ।
पहला मेरा A one one sixty five था, वो मेरे को दो का एफ एस I मिल गया। उसमें मेरा अब भी ये सब होने के बाद दस हज़ार जो भी एफ एस I बच रहा है, लेकिन मेरे को जगह उधर बनाने के लिए अभी नहीं, मैं सब कंप्लीशन ले चुका हूँ तो वो ख़त्म हुआ है। तो हमने महानगर पालिका में प्रस्ताव हमारे जो के के एसोसिएट के ये जो है उनके माध्यम से हमने सबमिट किया है कि बाबा हम लोग टी एल एल नया किया है और सबमिट करके हमको इसका तुम परवानगी दो।
जी।
उसमें हमको उन्होंने कहा है कि हम आपको ये चीज़ का हमको ला के दो, फायर का एन से हम आपको परवानगी देते हैं। वो प्रोसेस चालू है। उसके बावजूद क्या इन्होंने किया है, सबको अंधेरे में रख के इधर के जो घोरी थे उन्होंने क्या कहा कि अब आप एक मंदिर की दीवार पीछे किया और मंदिर का जो हिस्सा था उसको तोड़ दो।
अच्छा।
तो उधर उधर के लोगों ने मुझे फ़ोन किया क्या हुआ ऐसे ऐसे महानगर पालिका आ रहे हैं और वो दीवार तोड़ रहे हैं।
लेकिन उनका उनका कहना है कि वो बोले कि सिर्फ जो कंपाउंड वॉल था वो तोड़ने का आदेश था, मंदिर को तो वो लोग हाथ भी नहीं लगाने वाले थे।
वो सब गलत बोल रहे हैं, क्योंकि देखो आज उसने मंदिर की दीवार तोड़ी है, परसों वो हमारे मंदिर तोड़ेगा, ये हमारा आस्था का विषय है। जैन समाज को मानने वाले हम लोग हैं और जैन समाज जो है वो अहिंसा धर्म को मानने वाला है, ना हिंसा को मानने वाला है। उसके बाद में इस आदमी ने क्या किया है, उस, उस टेम्पल को तोड़ने के लिए हाईकोर्ट में पिटीशन फाइल किया है। ये जो बोल रहा है ना सरन साहब, उसके पिटीशन नंबर लो, सब पूरा पेपर है मेरे पास, पूरा पेपर मैं मीडिया को देता हूँ। उसके बाद में उसने कंप्लेन रिटर्न में महानगर पालिका को किए, उसका मैं पूरा आपको पेपर देता हूँ। उसके बाद में उसने वो जो बिल्डिंग में रहता है उसका मेंटेनेंस देना चाहिए कि नहीं, वो मेंटेनेंस नहीं दिया। और फिर दो धर्म को लगाने के लिए मैं मुस्लिम को वो फ्लैट बेच रहा हूँ, ऐसा ऐसा उन्होंने कहा बायदा था।
अच्छा, ऐसा कहा उन्होंने। हम्म।
तीसरा विषय ऐसा है, जब इसके अंदर एक बैठक हुई थी, मैं था, किशोर जैन था, एक विनय गुप्ता था और एक दुराज कामनकर, उनके ऑफिस में मीटिंग हुई। और मीटिंग के अंदर उसने क्या बोला, मैं कुछ कंप्लेंट नहीं करता, मैं उसको एक ही बात बोला कि टेम्पल का विषय तू छोड़ दे, बाकी तेरे को पूरा क्या करने का तू तेरे हिसाब से कर, जैन मंदिर को तू उसमें ले मत।
जी।
तो उसने मेरे को कहा मेरे को 35 लाख रुपए चाहिए,
अच्छा, सिर्फ मंदिर का नाम निकालने के लिए।
मंदिर और जो भी इशू मैंने की पैदा किया, मैं 35 लाख, मैं बोला 35 लाख रुपए तेरे को क्यों दी भाई, क्या फुकट का तो हमारे पास आया नहीं है, हमने हम मेहनत से कमाया है और मेहनत से हम लोग करेंगे, तो तेरह पैंतीस लाख रुपए देने से अच्छा हम लोग वहाँ पे फाइट करेंगे।
जी हाँ, वो वापस लेने के लिए। हम्म। अच्छा।
और उसके बाद में ये अगर जैन धर्म का आदमी अगर मंदिर तोड़ने की बात कर रहा है, ये कौन सा इंसाफ है?
तो यहाँ पे थोड़ा सा मैं आपको टोकूंगा कि जैसे कि आपने बोला कि जो जैन धर्म है वो हिंसा के खिलाफ है वो भी मतलब ये करते हाँ तो इसके लिए कहीं ना कहीं आप भी तो उसमें जो है हिंसा किया उन्होंने तो ये हो सकता था कि आप उसको बातचीत करके जो है उस चीज़ को मैटर को जो है सॉल्व कर सकते थे वहाँ पे हिंसा ना होते हुए।
सही बात है आपका, जो हुआ वो गलत हुआ, उसके लिए मैं उसका समर्थन नहीं करता। लेकिन जो भी मंदिर के बारे में आएगा, मस्जिद के बारे में आएगा, गुरुद्वारा के आएगा, कब्रस्तान के लिए आएगा, शमशान भूमि के लिए आएगा, तब Nilesh Chaudhry खड़ा रहेगा इस भिवंडी वासियों के लिए। और मंदिर के लिए कोई भी हो या कोई भी समाज का आदमी हो, कभी मैं 20 साल से नगर सेवक हूँ, कोई समाज बोले कि Nilesh Chaudhry ने इस समाज के बारे में बोला या ये समाज के इसमें ये किया, ये किए, अपना जो काम है वो सही तरीके से करने का। अगर उसका काम है, उसने अगर पिटीशन नहीं फाइल करता था, आज भी उसको मैं तुम्हारे माध्यम से चैलेंज करता हूँ, क्या सिर्फ टेम्पल का तू इशू हटा दे, हमारा तेरा झगड़ा खत्म, तू क्या बिल्डर को करने का कर, हमको उससे लेना देना नहीं। और जो चल चीज हो गया, अभी अगर मंदिर तोड़ने का अफवाह ऐसा फैल गया था पूरे अंजूर भाटा के, क्या बाबा जी एक जैन मंदिर तोड़ने के लिए महानगर पालिका है, तो कहीं ना कहीं महानगर पालिका भी जवाबदार है इसमें कि उन्होंने धार्मिक स्थल अगर है तो उसको चार लोगों में बैठ के सॉल्व करना मांगता था। ये भिवंडी शहर के अंदर दो बार दंगे हो चुके हैं, हमने उसको सहा है, सत्तर में आए, चौरासी में है, और ये चीज़ हमने कभी भी देखा, और इससे हम लोग कभी धर्म को लेके अभी तक राजनीति नहीं की। इसके लिए हम लोग यहाँ पे आज 20 साल से नगर सेवक है, और कोई भी धर्म के लिए हो ना, जैन धर्म के लिए अगर कल वो कल अफवाह हो गई क्या बाबा मंदिर तोड़ने के लिए वो आ गए, तो हम लोग वो उस बारे में गया, उसको पूछा भी मैं क्या वो मंदिर का इशू तेरे को पहले ही बोला था कि मत लो, तूने मंदिर का इशू कैसा लिया?
क्योंकि ये तो बात वही उठा रहे हैं कि बोले Nilesh Chaudhry जो है मंदिर की मुद्दा बना के राजनीति खेल रहे, बाकी सारे मुद्दों को वो लोग जो है वो छुपा दे रहे।
ऐसा है, बाकी अभी आपके माध्यम से बोलता हूँ, जो बाकी करने का कर, हमको उससे लेना देना नहीं, लेकिन तू मंदिर को बनाएगा, तू जैन टेम्पल यहाँ पे लिखा है उसे, under construction of the Jain temple house been the done of the open space. इसका मतलब क्या है? अभी बहुत सारे लोग पूरे भिवंडी शहर के अंदर इतने मंदिरें हैं, इतने मस्जिदें हैं, गुरुद्वारा है, क्रिश्चियन के हमारे ये सब बने हुए, मदरसे है, दरगाह है, इसको ये करेंगे क्या? आप कभी भी धर्म के खिलाफ मत जाओ, आप सिर्फ सच्चाई की बात करो, और हम सच्चाई को लेके चलने वाले हैं, इसके लिए लोग हमारा विश्वास करते हैं। आज उसके समाज ने उसका निषेध कर दिया कि तू जैन टेम्पल तोड़ने के लिए हाईकोर्ट में चला गया, हमको बोलता था तो हम तुम्हारे को मदद करते थे।
दोस्तों हमारे साथ में महावीर रेसिडेंसी में रहने वाले शंकरलाल चौधरी है, तो थोड़ा सा हम उनसे बात करेंगे कि ये जो सारा प्रकरण हुआ है तो उसमें उनका क्या भूमिका रही और क्या बाकी की चीज़ें, तो थोड़ा सा आप हमें स्पष्ट कीजिए कि आप क्या कहना चाहते हैं अपनी तरफ।
नहीं, ऐसा हुआ है कि हमारी बिल्डिंग में जो दूसरे माले पे वो रहते हैं जैन, मैं पहले माले पे रहता हूँ, पहले माले में मेरा घर है 101 में। आज मैं लगभग वहाँ 8-9 साल से मैं वहाँ रहता हूँ। पहली बात तो ये कि 4-6 महीने से वो वहाँ रहते नहीं हैं बिल्डिंग में। उसके बावजूद भी हर किसी से झगड़ा करना, हर किसी में टांग अड़ाना, न मेंटेनेंस देना, मीटिंग में झगड़े करने, वो सब काम वो करते हैं। अच्छा, दूसरी बात कि लोगों को आगे पीछे भड़काते भी हैं, ये मंदिर के बारे में ऐसा किया, वो इसके बारे में ऐसा किया, खुद तोड़ ताड़ी करना। मतलब एक टाइम में तो ऐसा है कि हमारे मेहमान आए थे, मेहमान गाड़ी पार्किंग करके नीचे से ऊपर आए तो उसने बीच में गाड़ी लगा दी, गाड़ी लगाने के बाद उसके साथ लेडीज भी थी, गाली गलौज किया उसने।
अच्छा।
हाँ, और गाली गाली गलौज करने से हम लोग वहाँ घर पे थे ना, लेडीज लोग थी, कुछ बोले नहीं, और उसके बाद भी हम लोग शांत रहे।
तो ये जो आप, हाँ जी जी बोलिए बोलिए। हम्म।
फिर भी रोज इसका नया एक एक अड़ंगा चालू रहता था और हर किसी के साथ में झगड़ा करना इसका रोज का काम है ये।
ये जो, ये जो आपने कहा कि मेंटेनेंस नहीं दे रहे, तो ये कैसे मतलब आप उनको प्रूव करेंगे? मतलब आप, आप खुद मेंटेनेंस कलेक्ट करते थे कि?
नहीं, मेंटेनेंस तो पूरा सोसाइटी है ना, सोसाइटी वाले सब मिलके देखो नीचे सबका उसका बैलेंस उसमें दिखता है, बाकी दिखता है वो तो।
अच्छा।
हाँ, वो तो सबने दिया वो उसका बैलेंस, बैलेंस बाकी दिख रहा है। जो भी आप सोसाइटी में आके चेक कर लो, चेक करने बाद देखो कि यहाँ पे उसका अमाउंट आया हुआ ही नहीं है, क्यों नहीं आया।
हम्म, हम्म, हम्म।
मेहनत भी तो चलाना है कि नहीं।
तो मतलब आपका कहना है कि ये उनका नेचर ही है लोगों से झगड़ा करना, लोगों से भिड़ करना।
वो हर किसी से झगड़ा, मेरे पास से दो तीन बार मेरे से झगड़ा हो गया उसका, लेकिन हम लोग तो हाँ क्या कर रहे हैं ना बिल्डिंग के अंदर, तो फिर हम सारा तो सबके लेना पड़ेगा, हम कहाँ जाए।
तो ये जो आ, कल हुआ जो मतलब जैसे कि साहब के साथ में जो सारा चीज़ें हुई कल, तो उसमें आप भी थे क्या वहाँ पे मौजूद थे?
नहीं, मैं आया वहाँ पे तो सब लोग आके उसको यही पूछे कि भाई कौन है इधर, तोड़ा ताड़ी मत करो क्या, तो साहब को उसने उल्टा सीधा गाली गलौज किया, गाली गलौज किया तो फिर साहब के साथ में उसकी थोड़ी जी हो गई।
जी ठीक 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 ठीक।
हाँ।
तो दोस्तों देखा आपने किस तरह से यहाँ पे दोनों जो पक्ष है उनका मत हमने आपके सामने रखा और दोनों की राय अपने सामने रखा। अब इसमें से कौन सही है कौन गलत है, या तो ये कोर्ट डिसाइड करेगा और या तो फिर ये जो महानगर पालिका, एक्चुअली कोर्ट में ही जब मैटर है तो कोर्ट ही डिसाइड करेगा कि कौन सही कौन गलत है। लेकिन यहाँ पे थोड़ा सा हम बताएंगे कि यहाँ पे हिंसा का प्रयोग करना जो है वो थोड़ा सा एक, अ, गलत बात है। बस ये इसी के साथ में हम हमारे वीडियो का आज खत्म करते हैं। हमारे साथ इसी बने रहे। मैं Firoz Memon, द वॉइस news से। Thank you.